नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल भाई बहनों, देवी सज्जनों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने channel Unacademy CA Inter Pro पे। बहुत दिनों से मुझे कंटिन्यूअसली मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल आ रहे हैं और कहां कहां जहां जहां जगह बच्चे मिल रहे हैं मुझे कह रहे हैं कि सर आपने अनाउंसमेंट तो कर दिया, हमने हमारी एग्जिस्टिंग क्लासेस छोड़ दी, अरे आपका क्लास कब आ रहा है सर, प्रभु बताओ। अरे भाई सुनो, फाइनली AAG IS HERE। जी हाँ दोस्तों, मैं आप लोगों के लिए CA intermediate paper number 2 corporate and other law का एक जबरदस्त प्लान लेकर आपके सामने आज आया हूं। आज आप कोई भी अटेम्प्ट हो भाई, मई अटेम्प्ट दे रहे हो, 23 नवंबर अटेम्प्ट दे रहे हो या मई 24 के लिए भी प्लान कर रहे हो, तो डोंट वरी, आपके लिए एक डिटेल प्लान लेकर मैं आया हूं। सभी के लिए सब कुछ यहां पर मिलेगा। तो आज इस वीडियो को, छोटे से वीडियो को जरा गौर से देखिएगा बिकॉज इसके अंदर बहुत भारी भारी बातें होने वाली है। तो चलिए दोस्तों करते हैं शुरुआत और कर देते हैं हमारे आने वाले प्लान को लॉन्च। दोस्तों इससे पहले कि हम आगे बढ़े, पहले जरा मुझे तो जान लो। मुझे जानते हो? नहीं, नहीं जानते, चल झूठे। जानते हो कौन हूं मैं? अरे अगर तुम मुझे जानते हो तो तुम्हें पता है कि मुझे चैट में क्या देखना पसंद है, और अगर मुझे वो चैट में दिख गया तो मैं जान जाऊंगा कि मेरे कितने दोस्त यहां पर बैठे हैं। जल्दी से चैट में लगा दो। हाँ मैं नहीं बताऊंगा, जो जानता है वो अपने आप लगाएगा, जो नहीं जानता है वो देख देख के सीख जाएगा। दोस्तों मेरा नाम है CA Adarsh Joshi and I am a chartered accountant by profession and a professor by passion. I have a fabulous and wonderful grip on law and that's the reason I have been teaching law since so many years now. दोस्तों मैं कई सालों से law पढ़ा रहा हूं और आप में से कई बच्चों को मैंने ca Foundation में law और बीसीआर पढ़ाया है on Unacademy CA Foundation YouTube channel. आप में से कुछ बच्चे ऐसे भी हो सकते हैं जो इस चैनल को अभी देख रहे हैं जिनको मैंने ca intermediate में भी corporate and other laws पढ़ाए हैं, लेकिन अभी तक बच्चों को बड़ी दिक्कतें हो रही थी क्योंकि उन लोगों को अलग से जाकर वो परचेस करना पड़ता था। अब ये दिक्कत हो गई है सॉल्व। जी हाँ दोस्तों, अब आपको आपके अपने CA Adarsh Joshi से आप पढ़ सकते हो corporate and other law बिना कहीं गए इसी YouTube channel Unacademy CA Inter Pro पे। तो अब अनअकैडमी में मैं आपको साथ ही साथ corporate and other laws भी पढ़ाने वाला हूं। इसके अलावा इंटरमीडिएट में मैं paper number 7 enterprise information system भी पढ़ाता हूं, उसका भी आप फायदा उठा सकते हो, उसके भी क्लासेस आप देख सकते हो। तो दोस्तों ये तो थी थोड़ी बहुत छोटी मोटी बातें about me and my classes, लेकिन अगर आप मुझे जानते हो और अच्छे से जानते हो तो मुझे पता है कमेंट सेक्शन में आप अभी लगा चुके होंगे और लोगों के दिलों में भी लगनी चाहिए भाई। सबसे पहली बात, इस वीडियो को, छोटी सी वीडियो को आग लगा के शेयर करो बिकॉज आज मैं बहुत सारे प्लान्स आपके साथ शेयर करने वाला हूं। दोस्तों किसी महान व्यक्ति ने कहा है if you fail to plan you plan to fail, मतलब कि अगर आप अपना प्लानिंग सही से नहीं कर पा रहे तो डेफिनेटली आप फेल होने वाले हैं। And therefore to achieve great success we need a greater plan. और आज एक ग्रेटर प्लान लेकर मैं आया हूं, not only for students who are going to appear in November 23 but also for May 23। तो अगर आप मई 23 वाले हैं तो 2 मिनट और रुकना, आपके लिए बहुत जल्दी इंफॉर्मेशन आ रही है। लेकिन अगर यहां पर इस क्लास में अभी कोई नवंबर 23 का स्टूडेंट बैठा है तो भाई आप लोगों को मैं जरा थोड़ा ब्रीफ में समझाना चाहता हूं कि पढ़ाई कैसे की जाती है for intermediate law and corporate and other law. देखो भाई, तीन स्टेजेस में कोई भी थियरी सब्जेक्ट आप पढ़ सकते हो, detail study, revision and writing practice. और ये ऐसा नहीं है कि मैं पहली बार मतलब आपको बता रहा हूं, आप लोगों ने कई टीचर्स के मुंह से सुन रखा है, आप लोगों ने फाउंडेशन में सुन रखा है, आप लोगों ने टॉपर्स के मुंह से सुन रखा है, आप लोगों ने हर जगह अनेकों लोगों से सुना है, लेकिन मेरी मुर्गी की एक टांग करोगे आप अपने मर्जी का। आज मैं आखिरी और पहली बार इस चैनल पे आपको बताने वाला हूं, प्लीज जरा ध्यान से सुनना। law को पढ़ना है तो टेक्स्ट के बेस पे पढ़ना बंद कर दो कि बस टेक्स्ट पढ़ लूंगा हो जाएगा, टेक्स्ट पढ़ लूंगा हो जाएगा, नहीं। law एक बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच से पढ़ने वाला सब्जेक्ट है। लोग कहते हैं अरे law थियरी है, ऑडिट थियरी है, बट आप समझ नहीं रहे हो, this is a theory of the most practical thing that we are going to ever do in our lives. आप अकाउंटिंग करते हो, आपको प्रैक्टिकल लगता है, बट उसी अकाउंटिंग का जब मैं ऑडिट करता हूं आपको थियरी लगती है। आप law फॉलो करते हो, आपको बड़ा प्रैक्टिकल लगता है, लेकिन जब उसी law को मैं लिख कर आपको दे रहा हूं तो आपको वो थियोरी लगती है। अरे भाई वो थियोरी है, लिखा है, बट उसके अंदर जो चीज लिखी है ना वो हंड्रेड परसेंट प्रैक्टिकल है। Just because you don't need calculator that much does not mean this subject is theory. सबसे पहले अपने दिमाग से ये चीज निकाल दो कि ये हंड्रेड परसेंट थियरी है, बस टेक्स्ट पढ़ लिया और बात हो गई। नहीं, इसे प्रैक्टिकल अप्रोच से पढ़ो। जाओ ना, देखो ना किसने मना किया, एमसीए की वेबसाइट पे जाओ, जाओ दो तीन फॉर्म भर के देखो, एक आईडी तो क्रिएट करो, फ्री में हो रही है ना क्रिएट, पैसे लग रहे हैं क्या? जब तक आप कीड़े नहीं करोगे ना भाई, तब तक law के लॉजिक तक नहीं पहुंचोगे, और जब तक law के लॉजिक नहीं पहुंचोगे आप स्कोर नहीं कर पाओगे। तो सबसे पहले हमारा फोकस फॉर नवंबर स्टूडेंट्स रहेगा डिटेल्ड स्टडी पे, और इसीलिए एक डिटेल्ड बैच लेकर मैं आपके सामने अभी आने वाला हूं। लेकिन उसके बारे में जाने से पहले रिवीजन के बारे में बात कर लेते हैं। भाई it's a subject which requires multiple revision. ये मत सोच लेना कि मैं एक बार रिवाइज कर लूंगा, दो बार रिवाइज कर लूंगा, बस खत्म है भाई, दो बार के ऊपर कौन करता है, इससे तो होता ही नहीं है। ऐसा नहीं है भाई, आपको मल्टीपल रिविजन लगेगी, एक बार नहीं, दो बार नहीं, हो सकता है चार चार पांच पांच बार लगे। आप चार्ट्स बनाइए, आप नोट्स बनाइए। अगर मैं ये किन के लिए कह रहा हूं, नवंबर के लिए, बिकॉज अभी आपके पास बहुत वक्त है भाई, अभी आपके पास बहुत वक्त है। हम तो स्टार्ट ही इतना लेट कर रहे हैं, अब आप, आप में से कई लोग ऑलरेडी क्लासेस कर रहे होंगे, बहुत कम लोग यहां पर इस बैच में आएंगे, मुझे पता है, लेकिन जो आएंगे वो स्कोर क्या करेंगे ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है। मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता मेरे पास एक बच्चा है, दो बच्चे है या हजार बच्चे, मुझे इससे फर्क पड़ता है कि मेरे पास जो बच्चे हैं वो क्या स्कोर करते हैं। तो मैं गारंटी के साथ कह रहा हूं, जो एक बच्चा आए, दो आए, पचास आए, जितने भी आए, उनको स्कोर तो ऐसा दिलवाऊंगा ना भाई कि और अब मैंने मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। ca फाउंडेशन में हमने हाईएस्ट स्कोर मैंने मेरे स्टूडेंट ने ऑलरेडी लाया है। ca intermediate के मेरे स्टूडेंट ने बहुत जबरदस्त लेवल पे स्कोर लाया है, 75 प्लस भी स्कोर किया हुआ है, उनके भी टॉपर्स इंटरव्यूज आपने देखे रखे होंगे।
तो मुझे आपको बोलना नहीं है, करके दिखाना है और मेरी काम करके दिखाएंगे और आप लोग इसमें मेरी मदद करेंगे। एक चीज जो इसमें हमारी बहुत मदद करेगी वो है स्टेप नंबर थ्री, राइटिंग प्रैक्टिस। दोस्तों बहुत सारे बच्चे ना पहली बार लिखते कब है पता है? एग्जाम के दिन पहली बार लिख रहे होते हैं, फिर उनको पता चलता है ओहो हो हो ये तो मुझे ऐसा लगता था कि आता है लेकिन आता नहीं है। ये इसलिए है बिकॉज आप लोगों ने इसका राइटिंग प्रैक्टिस नहीं किया। And that is the biggest reason why people fail in law और they do not score the way that much जितना उनको एक्सपेक्टेड होता है। बच्चे एग्जाम से ऐसे निकलते पता है, मुस्कुराते हुए, उछलते हुए, और रिजल्ट्स के दिन पूरे के पूरे मुरझा जाते हैं। क्यों? बिकॉज उनको एक्सपेक्टेड होता है सेवेंटी एटी और आते हैं थर्टी फाइव फोर्टी। मजाक नहीं कर रहा मैं, ये फैक्ट है, आप जाके बच्चों से पूछ लो, आपके सीनियर्स बहुत होंगे मार्केट में। और इसके पीछे का कारण, एकमात्र कारण है राइटिंग प्रैक्टिस। मुझे कैसे समझा सर? एक्सपीरियंस। मैं अपने कई टॉपर्स के इंटरव्यू ले रहा हूं, मैं फाउंडेशन में भी कई टॉपर्स के इंटरव्यूज ले चुका हूं, आपने देखा है, और अगर नहीं देखा है तो यूट्यूब चैनल पे आप अभी भी देख सकते हो। और मैं इंटरमीडिएट में भी कई टॉपर्स का इंटरव्यू ले चुका हूं, जूम कॉल्स ले चुका हूं, आप वो भी जाकर देख सकते हो, यूट्यूब चैनल्स पे है। अब जब मैंने उनका इंटरव्यू लिया ना, तब मुझे समझ में आया कि भाई ये बंदा या ये बंदी, जो मैं बंदी की बात कर रहा हूं, वो बंदी यार उसने इतना राइटिंग प्रैक्टिस किया जितना तो मैं सोच भी नहीं सकता था। 2018 से लेके अगर वो आज तक पेपर बैठ के सॉल्व कर रही है, सॉल्व कर रही है, मतलब देखकर ऑडिट ही नहीं कर रही, क्वेश्चन देख रही है, टाइम लगा के सॉल्व कर रही है, and that's the reason she scored 75 plus. तो यार मुझे पता, अच्छा और एक और बात सुन लेना, ये फाउंडेशन नहीं है कि यहाँ पर साठ और सत्तर आसानी से मिल जाते हैं, यहाँ चालीस से पचास में भाई जिंदगी चली जाती है लोगों की, और पचास से साठ आने के लिए अपनी के साथ साथ अपने परिवार वालों की भी जिंदगी बर्बाद करके बच्चे पढ़ रहे होते हैं। आप समझ लेना सत्तर से ऊपर लाने के लिए उनको कितनी मेहनत करनी पड़ती होगी। It's not easy but it's not impossible as well. तो अगर आप मेहनत करने तैयार है, आप भी अचीव कर सकते हैं। बस ये तीन स्टेप फॉलो करो, डिटेल में स्टडी करो प्रैक्टिकल अप्रोच से, revise as many times as you can, and don't forget to do writing practice on your own. भाई इसमें किसी टीचर के भरोसे मत बैठो, ये आपको स्वयं करना होगा, बिकॉज एग्जाम आपको खुद देनी है। दोस्तों सबसे पहले लॉन्च कर देते हैं नवंबर 23 के लिए कब से होने वाली है रेगुलर बैचेस शुरू, तो वो डेट आपके सामने आपको नजर आ रही होगी। The date is twenty seventh of March 2023। जी हाँ दोस्तों, ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च से रेगुलर बैच स्टार्ट होने वाली है फॉर नवंबर 23 स्टूडेंट्स आपके अपने channel Unacademy CA inter pro पे। आपको बहुत जल्दी वो क्लासेस शेड्यूल नजर आएगी। मैं आपसे दिल से रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें, इस न्यूज को ज्यादा से ज्यादा लोगों में शेयर करें। भाई बैन क्यों ना हो जाओ कहीं से, आप शेयर करो, because we need people to know. मुझे अभी अभी बहुत सारे स्टूडेंट्स मैसेज करने लगे कि सर आप एडवर्टीज क्यों नहीं करते, आपके बारे में इतना लेट क्यों पता चलता है सर, पूरी पढ़ाई होने के बाद पता चलता है और फिर इतना अफसोस होता है कि इतना डिटेल में कोई बंदा यहाँ बैठ के पढ़ा रहा था और हम लोगों ने देखो क्या कर लिया। सर आप एडवर्टाइज क्यों नहीं करते? तो मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं, please help me advertise my classes, please let them know twenty seventh of March is the D day, जहां से हम लोग करने वाले हैं प्रैक्टिकल अप्रोच में क्लासेस शुरू on YouTube channel Unacademy CA Inter Pro.
अब भाई साहब, अब आ बैठे हैं मई 23 के स्टूडेंट्स, इनका तो हो गया शॉर्ट। नवंबर के स्टूडेंट्स का भी मेन क्लास चालू होगा, फिर रिवीजन होगी, राइटिंग प्रैक्टिस सब होगा। What about May? Because अभी देखो सर, बस आपको फ्रैंकली बताओ तो सिर्फ अप्रैल का एक महीना बचा है और उसमें हम परेशान हो रखे, क्या करें क्या नहीं। तो बेटा अप्रैल के एक महीने में मैं पूरा का पूरा रिवीजन तो आपका प्लान नहीं कर सकता, और मुझे पता है कि आप लोगों के लिए भी ऑलमोस्ट सेम स्ट्रेटेजी यूज करना है। आप लोग ये स्ट्रेटेजी ऑलरेडी यूज कर भी रहे होंगे, आप लोगों ने डिटेल स्टडी कर ली है, आप लोग अब रिवीजन भी कर चुके हैं। मैं आपका सुपर फास्ट रिवीजन एक करवा सकता हूं, उसके लिए मैं आपको बोल रहा हूं कि I will start a super fast revision that too from twenty seventh of March itself. तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को दो बैचेस शुरू हो रही है, एक नहीं दो बैचेस शुरू हो रही है सेम यूट्यूब चैनल पे। एक हमारी रेगुलर बैच है जहां पर डिटेल्ड ओरिएंटेड प्रैक्टिकल अप्रोच से हम लोग बेसिक से पढ़ेंगे, चाहे आप मुझसे फाउंडेशन में पढ़े हो या नहीं, हम उन सबको बच्चों को लेकर एक साथ आगे बढ़ेंगे, हर बेसिक चीज पे डिस्कशन होगा। और उसी दिन, उसी दिन एक सुपर फास्ट रिवीजन क्लास भी शुरू होगी जो सिर्फ और सिर्फ मई के स्टूडेंट्स के लिए रहेगी, जिसमें वो तुरंत अगर अपना रिवीजन करना चाहे तो वो कर पाएंगे। तो ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ मार्च को नोट डाउन कर लेना बेटा, लॉक कर देना और सभी लोगों में शेयर भी कर देना। दोस्तों अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा, can we expect some videos before twenty seven? Sir रहा नहीं जाता ना सर, आज देखो ना यार क्या तारीख है, अब आप इतने दिन रुकवाओगे? नहीं बेटा, आपके लिए मैं कुछ चीजें लेकर आ रहा हूं। On twenty first and on twenty third आप लोग देखेंगे कि आप लोगों के लिए दो जबरदस्त वीडियोस आएंगे। सबसे पहला वीडियो ये मई 23 के स्टूडेंट्स के लिए बहुत काम का है, बिकॉज मैं उन लोगों के आरटीपी में आए हुए अमेंडमेंट्स को एक्सप्लेन करूंगा, उस अमेंडमेंट का क्या इंपैक्ट है उस पर हम डिस्कशन करेंगे। और इतना ही नहीं, मई 23 प्लस नवंबर 23 प्लस मई 24 आगे आने वाले स्टूडेंट्स के लिए क्या स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कैसे वो ज्यादा बेहतर स्कोर कर सकते हैं, ये मैं क्लास शुरू होने से पहले ही ट्वेंटी थर्ड ऑफ मार्च को आपको बताने वाला हूं। इस सेशन को मिस मत करना दोस्त। वाई? बिकॉज यहां पर आपको how to study corporate and other law ये समझ में आने वाला है, आपको डूज एंड डोंट समझ में आ जाएंगे, जिसके बाद आप इस क्लास को हंड्रेड परसेंट एफिशिएंसी से यूज कर पाएंगे। So that is it from my end. मैंने बहुत सारे लॉन्चिंग कर दिए। ट्वेंटी फर्स्ट अभी आप ये वीडियो देख ही रहे हो, इसके बाद ट्वेंटी फर्स्ट को एक और वीडियो आपको आएगी, ट्वेंटी थर्ड को एक और वीडियो आएगी। ये दो वीडियोस तो डेफिनेटली आने वाली है, अमेंडमेंट और how to score good. Date अगर ऊपर नीचे हो जाती है because of some technical issue तो भाई पता नहीं, लेकिन ये दो वीडियो जरूर आएगी। तो फिर that is it for today. Please in videos का इंतजार करिएगा और पूरा पूरा प्यार देना चैट्स में, भले रिकॉर्डेड है लेकिन दिल से है। Thank you so much and don't forget, winners don't do different things, they do things differently. So don't forget कि प्लान करिए, प्रॉपर एग्जीक्यूट करिए and then achieve your success. और आग लगाने के लिए कौन है तैयार? Come on, make some noise guys and girls. Thank you so much for joining in this class. God bless you all, lots and lots of love and मिलते हैं हम मेन क्लास के अंदर। लेकिन जाने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं एक जबरदस्त बात ca intermediate के बारे में।
अगर आप अपने ब्राउजर में unacademy dot com डालेंगे तो आपको यहां पर स्टार्ट लर्निंग का ऑप्शन आएगा, या आप डायरेक्टली यहां से ca intermediate पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप यहां पर जाते हैं और स्टार्ट लर्निंग पे क्लिक करते हैं और अपना गोल सिलेक्ट करते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे गोल सिलेक्ट कर दिया CA intermediate, CA intermediate goal select करने के बाद, ठीक है, आप यहां पर जा सकते हैं गेट Subscription ऑप्शन पे, और प्लस आइकॉनिक के बहुत जबरदस्त Subscription ऑप्शन यहाँ पर है। आप अपना मनपसंद प्लान सिलेक्ट करिए और वहां पर जो भी आप प्लान सिलेक्ट करते हैं, से फॉर एग्जांपल 6 मंथ्स का कर लिया, 12 मंथ्स का कर लिया, यहां पर आप C A A D A R S H, C A A D A R S H, C A A D A R S H, comment में लिख के बताओ भाई क्या लिखेंगे, C A A D A R S H. और जैसे ही आप प्रोसीड टू पे करेंगे आपको मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट मिल जाएगा और अपना मोबाइल नंबर ओटीपी डाल के आप प्रोसीड कर पाएंगे। सो लेटेस्ट प्राइसेस के लिए आप हमेशा वेबसाइट या ऐप पर जाकर उसको परचेज कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so very much for joining in this class today. God bless you all, lots and lots of love. I hope you are excited. If you are, show some love guys. इस वीडियो को लाइक करके, कमेंट करके इस वीडियो को आग लगा डालो, ये तुम्हारा फर्ज बनता है। और फैला दो आग की तरह ये वीडियो हर जगह और कह दो उनको स्टॉप स्टॉप तेरा बाप आया। Uh, so thank you so much guys and girls, that was it for today. God bless you all, lots of love. मिलते हैं नेक्स्ट बैच में। लाइव हम मिलेंगे 27 से, लेकिन उसके बीच में भी दो वीडियोस आपको मिलेंगे। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Bye bye.